Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है प्रेमचंद राष्ट्रीय विकास की राह में किन समस्याओं को बाधक मानते थे। आज हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। प्रेमचंद ने राष्ट्रीय विकास के मार्ग में साम्प्रदायिकता, हिंदी उर्दू विवाद, बेकारी, दरिद्रता, महामारी, अशिक्षा आदि समस्याओं को बाधक माना है। हिंदू मुस्लिम समस्या लंबे समय से भारत की एक महत्वपूर्ण सामाजिक राजनीतिक समस्या है, जिस पर प्रेमचंद ने उस दौर में अत्यधिक गहनता से विचार किया था। यह समस्या आज के समय में भी अत्यधिक गंभीर तथा चुनौतीपूर्ण है। सांप्रदायिकता से अभिप्राय हिंदू और मुसलमानों के संप्रदायों के बीच के झगड़ों से है। भारत में हिंदुत्व और इस्लाम के मध्य झगड़े काफी समय पहले से ही होते चले आ रहे हैं। ब्रिटिश शासन का सबसे बड़ा परिणाम हिंदू मुस्लिम वैमनस्य के रूप में उभर कर आया। हिंदू तथा मुसलमानों को आपस में लड़वाकर अंग्रेजों ने भारत से अपने शासन की नींव भी मजबूत की और कूटनीतिक तरीकों से इस समस्या को भयावह बनाकर जटिल से जटिलतर बना दिया, जिसके कारण उसके सुलझाने के सभी प्रयास व्यर्थ सिद्ध हुए। हिंदू मुस्लिम समस्या का प्रमुख आधार धार्मिक ना होकर राजनीतिक है, जिसने एकता के लिए किए गए सभी प्रयासों को निष्फल कर दिया।
यद्यपि इसका ऊपरी स्वरूप तो धार्मिक लगता है, किंतु धर्म तो मुख्य रूप से राजनीतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करने का एक अधिकार मात्र बनाया गया है। सेवा सदन उपन्यास में प्रेमचंद ने इस समस्या पर भी प्रकाश डाला है। सेवा सदन उपन्यास के तीसवें अंक में वैश्याओं को नगर से बाहर स्थानांतरित करने के विषय में म्यूनिसिपैलिटी में प्रस्ताव रखा गया है। इस प्रसंग के माध्यम से प्रेमचंद ने तदयुगीन हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिकता की समस्या का रेखांकन किया है। म्यूनिसिपालिटी के कुछ 18 सदस्यों में से आठ मुस्लिम हैं और 10 हिंदू। इस समस्या पर विचार करने हेतु अपने अपने हितों एवं स्वार्थों के चलते अलग अलग गुटों में बट जाते हैं। हमारे देश के अंग्रेज़ शासकों ने जनसाधारण के धर्मजनित रूढ़िवाद और अंधविश्वास पर अपनी फूट डालो और प्रशासन करो की घृणित नीति निर्धारित की और सन 1902 में पृथक चुनाव का अधिकार देकर इस फूट की नीति को वैधानिक रूप प्रदान किया गया। सरकारी नौकरियों, स्कूल तथा कॉलेजों आदि में हिंदू तथा मुसलमानों को जनसंख्या के अनुपात के आधार पर भर्ती किया जाने लगा था, जिसका परिणाम यह हुआ कि आर्थिक स्वार्थों ने धार्मिक वैमनस्य का रूप धारण कर लिया और धीरे धीरे यह जहर हमारी कौमी ज़िंदगी में गहरा बैठता गया। आर्थिक स्वार्थ ही सांप्रदायिकता का मूल कारण है। धर्म खतरे में और संस्कृति खतरे में का नारा भोली भाली जनता को ठगने मात्र के लिए लगाया जाता है। प्रेमचंद ने इस बात को सांप्रदायिक दंगों के प्रारंभ में ही समझ लिया था और इसी सांप्रदायिकता की भावना के पीछे निहित स्वार्थों को उजागर करने का प्रयास प्रेमचंद ने सेवा सदन, कर्मभूमि तथा कायाकल्प जैसे उपन्यासों में किया है। किसी भी राष्ट्र की समस्या मात्र उसी जाति या कौम की नहीं होती।
वह तो उस राष्ट्र के प्रत्येक व्यक्ति की समस्या होती है। प्रेमचंद ने राष्ट्र के विकास में बाधा उत्पन्न करने वाली समस्याओं को बड़ी तार्किकता के साथ उनका यथार्थ कराते हुए लिखा था। वास्तव में जो कुछ मतभेद है, वह केवल शिक्षित समुदाय के अधिकार और स्वार्थ का है। राष्ट्र के सामने जो समस्या है, उसका संबंध हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी से है। बेकारी से सभी दुखी हैं। दरिद्रता सभी का गला दबाए हुए है। नित नई नई बीमारियाँ पैदा होती जा रही हैं। उसका वार सभी संप्रदायों पर समान रूप से होता है। कर्ज की इल्लत में सभी गिरफ्तार हैं। ऐसी कोई सामाजिक स्थिति या राजनीतिक दुर्व्यवस्था नहीं है जिससे राष्ट्र के प्रत्येक अंग पीड़ित ना हो। दरिद्रता, बीमारी, अशिक्षा, बेकारी हिंदू और मुसलमान का विचार नहीं करती। प्रेमचंद का उपयुक्त वक्तव्य आज के समय की परिस्थितियों में भी अनुकूल सिद्ध होता है। जिहाद नामक कहानी में भी प्रेमचंद की इसी दृष्टि के दर्शन होते हैं, जिसमें प्रेमचंद यह बताना चाहते हैं कि अपने अपने धर्म की वास्तविकताओं से परिचित न होने के कारण ही हिंदू मुसलमानों के मध्य झगड़े होते हैं। हिंसा परमो धर्मः कहानी में भी वह शुद्धिकरण तथा तबलीग जैसी प्रथाओं को संप्रदाय विशेष की मूर्खता के रूप में व्यक्त करते हैं। गरीबी, अशिक्षा, बीमारी आदि वह अन्य बाधाएँ हैं जो किसी भी राष्ट्र को विकास के पथ पर आगे बढ़ने से रोकती हैं। इसके साथ ही राष्ट्र में व्याप्त भाषा विवाद भी एक अन्य समस्या है जो किसी भी राष्ट्र के विकास में बाधा बनकर उभरता है। भारत में प्राचीन समय से इस प्रकार के भाषा संबंधी विवादों ने गंभीर समस्या का रूप धारण किया हुआ है, जिसके आधार पर लोगों में प्रायः झगड़े होते रहते हैं।
तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना प्रेमचंद राष्ट्रीय विकास की राह में किन समस्याओं को बाधक मानते हैं। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम प्रेमचंद की कहानियों के माध्यम से उनकी सांप्रदायिकता संबंधी दृष्टिकोण को जानेंगे। तब तक के लिए अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.